हलो एवरीवन पैरे बच्चों आव वेल्कम योल्टो आ लर्निंग प्लेटफोर्म मोल्डिंग माइंड तो ली लेट्स स्टार्ट लर्निंग तुड़े और सब्जेक्ट इस इंग्लिश वर्क्षीट नम्बर इस 41 और देट इस 8 ओक्टूबर 2020 क्लास इस 10 यहां अपना नाम कर सकते हैं तो चलिए आज की वर्क्षीट हम स्टार्ट करते हैं रीड दा फॉलोइंग एक्स्टेक्ट एंड आंसर दा कोश्चन डेट फोलो नीचे दिये अंश को पढ़िए और कोश्चन आंसर दीजिए और यह एक्स्टेक्ट किसे लिया गया है यह आपके चैप्टर न इस स्टोरी को कहानी गोरस्किन बोर्ड ने लिखा है देरिया स्मॉल टाइम थीफ फूबी फ्रेंड सा स्ट्रगलिंग ओथर इन दा प्लांस ओव मेकिंग अस्टील एक थोड़े समय के लिए मतलब कुछ थोड़ी मोट छोटी मोटी चोरी करता था थोड़े समय से ही वह च इस स्ट्रगलिंग ओथर को एक ऐसा ओथर को भी फ्रेंड दोस्त बना लिता है जो की स्ट्रगल कर रहा है कि किसलिए इन दा प्लांस ओव मेकिंग अस्टील चोरी करने के लिए अनिल दा स्ट्रगलिंग ओथर इस अ गुड फैलो वू वांस तू टीच हरी सिंग हाव तू इंड राइड और अनिल सिंग जो की स्ट्रगलिंग ओथर है वो एक अच्छा व्यक्ति है जो की हरी सिंग को लिखना और पढ़ना सिखाना चाता है Gradually धीरे धीरे अनिल डेवलोप्स ट्रस्ट इन हरी सिंग धीरे धीरे अनिल हरी सिंग परविश्वास करने लग जाता है मलब अनिल का हरी सिंग परविश्वास बन जाता है But हरी सिंग has been waiting for the right moment to make a killing by doing what he is best at लेकिन हरी सिंग उस समय का इंतजार कर रहा था सही समय का right moment का इंतजार कर रहा था जब वो make a killing make a killing का मतलब होता है to earn a lot of money in a short time बहुत सारे पैसे थोड़े समय में कमाना और जो कि वो किस चीज़े कमाता था चोरी से जिसमें वो सबसे best सबसे अच्छा था उस चीज़े का वो wait कर रहा था अब हम extract पढ़ते हैं I was a thief when I met Anil मैं जब Anil से मिला मैं तब भी एक चोर था and though only 15 लेकि 15 साल के होने के बावजूद I was an experienced and fairly successful hand पहले मैं बताता हूँ fairly successful hand का मतलब होता है to be the master of any particular action किसी चीज़ में निपुन होना तो वो चोरी में 15 साल के बावजूद होने के बावजूद भी वो चोरी करने में काफी mastery हासिल थी उसको और काफी अनुबहुद था इससे पहले काफी जोरिया कर चुगा था Anil was watching our wrestling match when I approached him Anil एक wrestling match एकुस्ती का match देख रहा था जब मैं उसके पास गया He was about 25 अनिल 25 साल के करीब होगा Our tall Lynn fellow एक लंबा और पतला वो लड़का था And he looked easy going, kind and simple enough for my purpose और मेरे चोरी के purpose के लिए चोरी के उदेश्य के लिए वो मुझे सब से अच्छा मल सब से सही अपना target लगा Kind और simple सब सहसान target मुझे लगा अब अनिल बोल रहा हरी सिंग बोल रहा है अनिल को You look a bit of wrestler yourself I said a little flattery helps in making friends अब flattery का मतलब होता है ऐसे सब्दों को मतलब अत्यादिक praise करना अत्यादिक किसी की पर समशा करना जोगी खासकर जूटी होती है मतलब चापलूसी के से करना अब यहाँ पर हरी सिंग बोलता है कि मैंने अनिल सिंग को कहा कि आप एक पहलवान जैसे दिखते हो और वो ऐसा उसने क्यों कहा क्योंकि ऐसे flattery word से चापलूसी सब्दों से दोस्त बनाने में काफी मदद मिलती है ऐसा हरी सिंग का मानना है अब अनिल सिंग पुष्टा उससे तुमारा नाम क्या है हरी सिंग बताता है हरी सिंग ने जूट बोला मेरा नाम हरी सिंग है और उसने ऐसा जूट की बोला I took a new name every month मैं हर महीने एक नाया नाम ले लेता हूं हर महीने एक नाया नाम चेंज कर लेता हूं क्योंकि That kept me ahead of the police and my former employers जो कि मुझे police से और जो जिने मैं पिछले जो मेरे employers जहापर में काम करता था उनके घर में चोरी कर चुका था उनसे मुझे एक कदम आगे रखे मतलब मैं उनसे बच सकूँ इसलिए वो अपना नाम चेंज करता था I didn't have much to say Anil walked away and I followed casually मुझे ज़्यादा कुस कहने की जूरत नहीं पड़ी और Anil वहां से चल पड़ा और मैंने उसका casually उसका पिछा उसके साथ मैं वहां से चल पड़ा I gave him my most appealing smile appealing माने लुबावनी वाली जो आपको पसंद आई attractive smile उसने हरी सिंग को दी और कहा I want to work for you I said और उसने हरी सिंग ने कहा कि मैं आपके लिए काम करना चाहता हूं लेकिन Anil ने कहा but I can't pay you लेकिन मैं आपको पैसे नहीं दे सकता हूं अब second हम paragraph पैसेज में चलते हैं I thought that over for a minute मैंने एक minute के लिए सोचा and I asked can you feed me और हरी सिंग ने ने से पूचा कि क्या आप मुझे खाना खिरा सकते हो अब ने ने पूचा can you cook क्या तुम खाना बना सकते हो हरी सिंग ने बताया I can cook I lied again और उसने कि हाँ मैं खाना बना सकता हूं और अनिल ने दुबारा से हरी सिंग ने दुबारा से जुट बोला और अनिल सिंग अब कहरे If you can cook then maybe I can feed you अगर तुम खाना बना सकते हो तो शायद मैं तुम्हें खाना खिला सकता हूं अब आगे देखते हैं आगे पढ़ते हैं He took me to his room over the jamuna sweet soap वो मुझे अपने कमरे पर ले गया जो कि jamuna sweet soap के उपर था But the meal I cooked that night must have been terrible because अनिल गेव इट टू stray dog and told me to be off लेकिन उसने बोला थे कि मैं खाना बना सकता हूं तो अनिल ने उसे खाने बनाने के लिए कहा लेकिन वो हरी सिंग बोलता है कि जो खाना उसने उस रात बनाया वो बहुत गंदा खराब होगा क्योंकि अनिल ने उसे stray dog जो गली में जो कुत्ते होते हैं उनको वो खाना डाल दिया उनको खाना खिलाने के लिए उनको फैक दिया और उसे हरी सिंग को भी खा कि तुम भी से फैक दो लेटर बाद में he patted me on the head and said never mind he would teach me to cook बाद में उसे ने patted माने थप थपी देना उसके सिर पर थप थपी दी मलब उसे सांतावना देने ही कोशिश की कि कोई बात नहीं never mind कोई दिक्कत नहीं है he would teach me to cook कि मैं तुम्हें खाना बनाना सिखाऊंगा he also taught me to write my name and said he would soon teach me to write whole sentences and to add numbers उसने ना ही ये कहा कि मैं आपको खाना बनाना सिखाऊंगा लेकिन अनिल ने ये कहा कि मैं तुम्हें तुम्हारा नाम लिखना भी सिखाऊंगा और जल्द ही तुम्हें पूरे sentences भी लिखना सिखाऊंगा और नम्मरों को जोड़ना भी add करना भी मैं सिखाऊंगा अब हरी सिंग बोलता है it was quite pleasing working for अनिल कि अनिल के लिए काम करना काफी सुखत था काफी अच्छा लग रहा था हरी सिंग को I made the tea in the morning हरी सिंग बोलता है कि मैं सुबह कि चाई बनाता था and then would take my time buying the day supply usually making a profit of about a rupee a day और उसके बाद मैं जो समान चाहिए होता था घर पर खाना बनाने के लिए उसके खरीदारी में मैं अपना समय बिचाता था और usually आमतोर पर मैं हर दिन एक रुपा कमा लेता था मतलब एक रुपे की 24 समान खरीदने में वो कर लेता था I think he knew I made a little money this way but he did not seem to be mind और हरी सिंग कहता कि मैं सोचता हूँ कि अनिल को यह पता है कि मैं थोड़ा वह पैसा कमा लेता हूँ लेकिन हरी सिंग को लगता है कि वो अनिल सिंग इन चीजों को माइंड इन चीजों पर भ्यान नहीं देता था लास्ट हम फ्रेज पढ़ रहे हैं अनिल मेड मनी बाइफ फिट्स अन स्टार्ट फिट्स अन स्टार्ट होता है डूइंग सम्थिंग इर्रेगुलर्ली कोई काम करना मतलब एनिमित तरीके से करना आप डेली बेशिस बर उस काम को नहीं कर रहे हो तो अनिल के बारे में हरी सिंग बोल रहा है कि अनिल जो पैसे कमाता था डेली मतलब उसका ऐसा कोई काम नहीं था कि वो उसकी एक रेगुलर इंकम हो इट सीम्स ही रोट फॉर मेगजिन्स उसे ऐसा लगता था हरी सिंग को कि वो मेगजिन्स के लिखता है अ क्वियर वे टू मेक अ लिविंग और हरी सिंग ऐसा मानते है मानता था कि क्वियर माने स्ट्रेंज विचित्तर कि जो मेगजिन में जो अनिल जो पैसे कमाता था लिखकर वो एक विचित्तर तरीका है जीवन या पन करने के लिए जीवन जीने के लिए वन इवनिंग विद आ स्मॉल बंडल ओव नोट्स saying he had just sold a book to a publisher एक शाम को अनिल एक छोटे से बंडल जिसमें नोट्स थे पैसे थे और उसने बताया कि उसने एक पब्लिशर को अपनी किताब बेची है उससे उसने पैसे कमाए है At night रात में I saw him टक दा मनी अंडर दा मैट्रस मैंने रात को देखा कि उसने जो पैसे हैं उसने गद्दे के मैट्रस के नीचे रख दिये हैं अब हरी सिंग का लालच जाग चुका था वो चाहता था कि ये पैसे मैं चुरा लूँ और क्या कहता हरी सिंग I had been working for anil for almost a month and apart from cheating on the shopping had not done anything in my line offer कि मैं लगबग मुझे एक महिना हो गया अनिल के लिए काम करते हुए और जो मैं shopping में cheating करता था उसके अलावा मैंने अपनी line का कोई भी काम नहीं किया है मतलब उसने कोई भी चोरी नहीं की है या कोई भी चोरी नहीं कर पाया है He was the most trusting person I had ever met और हरी सिंग बोल रहे है कि अनिल सिंग के बारे में कि मैं मुझे जितने भी आदमी मिले हैं उन में से अनिल सिंग मुझे पर सबसे ज़्यादा trust सबसे ज़्यादा विश्वास करता है and that is why it was so difficult to rob him और जो उसका विश्वास था उसी के कारण हरी सिंग के लिए अनिल सिंग को लूटना काफी मुश्किल था लेकिन चोरी तो वो करने ही वाला था और क्या हुआ well it is time I did some real work और वो अपने मन को फुसलाता है बहलाता है कि अब कुछ समय आ गया है कुछ real work कुछ असली काम करने का और असली काम क्या था हरी सिंग के लिए चोरी करना I told myself मैंने खुद को बताया मतलब हरी सिंग ने खुद को बताया I am out of practice मैं practice से मैंने काफी दिन हो गए है अभ्यास किये और कुछ का अभ्यास चोरी का अभ्यास and I don't take the money if and if I don't take the money he will only waste it on his friends after all he doesn't even pay me और अपने चोरी के motive को वो और पुकता करने के लिए कि वो चोरी करना चाहता था और वो अपने आपको फुसलाने के लिए बोलता है अगर मैं इससे पैसे नहीं लोगा अरी अनिल सिंग से पैसे नहीं चुराँगा तो वो अपने दोस्तों पर इसे बेस्ट कर देगा दोस्तों पर बेकार कर देगा और आखिर में after all he doesn't even pay me और वो मुझे पैसे भी नहीं लेता है तो इन बातों से वो अपने आपको रेडी कर लेता कि हाँ मैं अनिल सिंग के पैसे चुडाँगा और आगी कहानी आप extract number second में पढ़ेंगे अब हम आज के question answers करते हैं first question है who is the speaker and who is trying to flatter कौन जो speaker कौन था और वो किसको फुसलाने की चापलूसी किसकी उसने की तो इसके answer के लिए आपको मैं नीचे लेके चलता हूँ answer number first है हरी सिंग is the speaker कर he is a thief and he is trying to flatter अनिल हरी सिंग जो speaker था बोलने वाला था और वो एक चोर था और वो अनिल को फुसलाने की कोशिश बैलाने फुसलाने कोशिश कर रहा था second question है what he is a fairly successful hand at वो किस चीज में माहिर था किस चीज में उसको mastery हासिल थी तो आपको पता है किस चीज में हासिल थी he is fairly successful hand at stealing and robbing people वो चोरी करने में और लोगों को लूटने में उसको mastery हासिल थी वो उस कला का बिलकुल master था उस चीज में वो काफी माहिर था third question देखते हैं what does he get from अनिल in return from his work क्या मिलता था उसके काम के लिए क्या मिलता था उसको खाना मिलता था he gets food from अनिल in return for his work उसको खाना मिलता उसके काम के लिए fourth question देखते हैं did Harry like working for Anil give reasons in sport of your answer क्या अनिल को क्या Harry को अनिल के लिए काम करना पसंद था और अगर आपका जो भी answer है उसके sport के लिए आप कारण बताएं तो आप fourth का क्या बता सकते हो Yes, I liked working for Anil as said in the story by Hari that it was quite pleasant working for Anil हाँ, Hari को काफी पसंद था Anil के काम करने के लिए जैसा क्योंकि story में भी Hari के द्वारा कहा गया कि It was quite pleasant working for Anil Anil के लिए काम करना काफी सुखद है, काफी उसे अच्छा लगता था और उसने ऐसा क्यों कहा, He said so because He used to make profit of about a रोपी every day by buying the day supplies क्योंकि वह उसको ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वह तक्रिबन एक रुपय कमा लेता था क्योंकि चोरी की उसक्यादत थी और चोरी क्यादत असानी सिजाती नहीं है जो भी दिन का उस समान खरीद है, उसमें से एक रुपय कमा लेता था And he was also receiving education from Anil और उसे पढ़ने को भी Anil से मिल रहा था, Anil उसको लिखना पढ़ना भी सिखा रहा था इसलिए उसको Anil के साथ, हरी सिंग को Anil के साथ काम करना काफी पसंद था Fifth question है, What real work is the speaker talking about in the last paragraph कौन सा real work, असली काम speaker, हरी सिंग बोल रहा है paragraph में तो आपको पता है, हरी सिंग का असली work क्या है The real work in the paragraph refers to stilling, चोरी करना हरी सिंग का असली काम है Sixth question है, Why does the speaker say I am out of practice, speaker मतलब हरी सिंग नहीं यह क्यों का कि I am out of practice, मैं अभ्यास से काफी दूर हूं, ऐसा उसने क्यों कहा The speaker says I am out of practice because he has not robbed any from last one month क्योंकि उसने किसी को भी पिछले एक महिने से लूटा नहीं था, इसलिए उसने का I am out of practice Seventh question है, Find the antonium of, antonium माने opposite word, विलो मार्थी शब्ड, criticism का मतलब होता है आलोचना करना और fairly का मतलब होता है कि आप जाद परक करकर ठीक फैसला दें और flattery का मतलब होता है आपको चापलुसी करना, तो इसका अंसवर क्या हो जाएगा, criticism का antonium हो जाएगा flattery, second friends, friends का मतलब होता है, मित्र, thieves का चोर होता है और enemies का दुश्मन, तो इसका अंसवर हो जाएगा, friends का antonium हो जाएगा enemies, find and synonym, synonym माने same meaning, समान आर्थिशब, relaxed का मतलब होता है कि आप अराम महसूस करें और kind का मतलब होता है, दयालू और easy going का मतलब होता है, अराम सी, जैसे उसमें बोलता है, he is a easy going for me, हरी सिंग बोलता है कि ये मुझे मेरे लिए एक असानी शिकार है कि मैं इससे चोरी कर सकता हूँ alluring का मतलब होता है, आपको बहलाना, फुसलाना, आपको अच्छा लगना, आपको पसंद आना कोई चीज, और terrible का मतलब भयानक, बेकार होता है, तो appealing का मतलब आपको पता है, मैंने बताया भी था कि आपको अच्छा लगता है, कोई चीज अट्रेक्टिव लगती है, तो alluring का सान्यनम हो जाएगा appealing नाइन्थ हम देखते हैं find the meaning of idiom by fits and starts and use in a sentence जो idiom है by fits and starts उसका मतलब बता है और उसे sentence में वाक्य में इस्तेमाल करें तो नाइन्थ का है by fits and starts का मतलब है doing something irregular कोई काम करना animate तरीके से कोई काम करना रेगुलर ना करना और इसका sentence में बना सकते हैं हेमा हैस बीन डूइंग हर वर्क बाइफिट्स and starts हेमा अपना काम एन्यमित तरीके से कर रही है और मुझे आप तो ऐसा कर नहीं कर रहे हरी सिंग जैसे कोई व्यक्ति से आप मिले हो आज तक can you think and imagine the circumstances that can turn a fifteen year old old boy into a thief discuss with your partner over the phone and write और आप क्या ऐसे चो प्रिस्तितियां को सोच सकते हैं या imagine उनकी कलपना कर सकते हैं जिन्नोंने एक पंदरा साल के व्यक्ति को पंदरा साल के बच्चे को एक चोर बना दिया अपने आप पार्टनर के साथ अपने दोस्तों के साथ फोन पर आप बात करें इसके वाई हम डिस्कस करें और राइट करें तो मैंने भी बात की और मैं चाहता हूं यह question तो खुद करना लेकिन जो मैंने डिस्कस किया वो मैं आपको पताना चाहता हूं आंसर हो जाएगा I haven't met anyone like हरी सिंग मैं हरी सिंग जैसे व्यक्ति से नहीं मिला the circumstances could be poverty, lack of education, lack of employment, debt lead to a 15 year old boy into a thief और कौन-कौन सी प्रिस्तिती हो सकती है गरीबी, education का ना होना और बेरोजगारी की कमी होना यह कुछ circumstances हो सकते हैं जो कि 15 साल के बच्चे को एक चोर बनने के लिए मजबूर कर दे तो यहां पर जो हमारी जो worksheet है, extract number one है, यहां पर complete होता है I hope you will like this video and if you will like this video then hit the like button, subscribe our channel, hit the notification bell, share it with friends and keep watching and sporting molding minds, जैहिन, जैवार